हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड स्टडी सर्किल चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जारी नोटिस के बारे में बताया जाएगा। चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको GOVERNMENT JOB से रिलेटेड अपडेट मिलते रहेंगे। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि कुछ ही दिन पहले अभी बीईओ का जो RESULT है वो आउट हुआ है और यहाँ पे उसी के सिलसिले में नोटिस जारी हो चुका है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड। तो उन स्टूडेंट के लिए ये बेहद खुशखबरी है जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है और जो लोग इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किए हैं। और दोस्तों इसमें संबंधित जो भी जानकारी है इसे आप पहले रीड करेंगे, उसके बाद ही इसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगा गया है उसे आपको लेकर यहाँ पे जो एड्रेस दिया है उस पर पहुँचना है। आपको दस बजे से दो बजे उपस्थित होना है। यहाँ पे बताया है कार्यालय के परीक्षा हॉल के प्रथम तल पर पूर्वाह्न दस बजे तथा अपराह्न दो बजे उपस्थित हों। और दोस्तों चार तारीख से इसका जो फॉर्म है उसको फिलअप करना है, जैसा कि ऑफिशियल वेबसाइट पे उपलब्ध रहेगा और यहाँ पे बता दिया है। उस फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको ये सारे जो प्रमाण पत्र हैं साथ में लेकर जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हाई स्कूल अंक पत्र तथा प्रमाण पत्र की मूल प्रति एवं छाया प्रति, यानी कि आपको ओरिजिनल के साथ ही आपको उसका फोटोकॉपी भी ले जाना है। इंटरमीडिएट का भी अंक पत्र और प्रमाण पत्र दोनों का फोटोकॉपी और ओरिजिनल। और यहाँ पे बताया है, यहाँ पे ग्रेजुएशन के बारे में बताया है और यहाँ पे ई डब्ल्यू एस के बारे में जैसा कि बताया है, S C S T O B C जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके बारे में। और यहाँ पे बताया है आरक्षण ई डब्ल्यू एस अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दिव्यांगजन, भूतपूर्व सैनिक, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एवं अस्थायी निवास के दावे के संबंध में सक्षम अधिकारी द्वारा जारी जाति एवं निवास प्रमाण पत्रों की मूल एवं छाया प्रतियां। महिला अभ्यर्थी की दशा में जाति निवास प्रमाण पत्र पिता पक्ष से ही जारी मान्य होगा, यानी महिला है तो आपको पिता पक्ष से ही मान्य होगा। सरकारी सेवक कार्मिक होने की स्थिति में नियुक्ति प्राधिकारी द्वारा जारी अनापत्ति प्रमाण पत्र की मूल प्रति, दो पासपोर्ट साइज नवीनतम फोटोग्राफ राजपत्रित अधिकारी द्वारा प्रमाणित तथा दो बिना प्रमाणित फोटोग्राफ आवेदन पत्र के शीर्ष पर चस्पा कर उक्तानुसार उपस्थित हों। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन पढ़ लें और बहुत जल्द ही इस वैकेंसी को लगभग फाइनल कर दिया गया है। और यहाँ भी बताया है ऐसे अभ्यर्थी जिनकी हाई स्कूल, इंटर, स्नातक शिक्षा, स्नातक एवं अन्य अंक पत्रों एवं प्रमाण पत्रों में नाम पिता के नाम में विभिन्नता हो भिन्नता हो वे इस आशय का नोटरी शपथ पत्र मूल रूप से प्रस्तुत करें। यानी कि हाई स्कूल या फिर इंटर या फिर कोई भी आपके पास मार्कशीट है उसमें यदि डिफरेंस है तो आप उसके लिए आप एफिडेविट प्रस्तुत करेंगे और इस चीज़ को आपको लेकर जाना है।
तो दोस्तों ये रही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड अपडेट। और दोस्तों इससे रिलेटेड कोई अपडेट आती है तो जरूर इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जाएगा। आर ओ आर ओ दो हज़ार इक्कीस की भी रिक्रूटमेंट इसी महीने में इसका विज्ञापन जारी होने की संभावना है। दोस्तों थोड़ा सा वेट आपको करना पड़ेगा, जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं या फिर बहुत सारे जो भी स्टूडेंट कोचिंग कर रहे हैं वो करते रहें। और दोस्तों इससे रिलेटेड विज्ञापन की कोई भी सूचना मिलती है तो ज़रूर बताया जाएगा। तब तक आप चैनल पर बने रहिए, तब तक अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.